दस साल पहले स्टार क्लस पर साथ निभाना साथ या सीरियल शुरू हुआ था जिसके यादें आज भी दर्शकों के दिलो दिमाग में बनी हुई हैं। उसी के साथ यादें बनी हुई हैं शो के लीड एक्टर्स गोपी वो के किरदार की जुसे निभाने वाली अभिनेत्री देवलिना भटाचारे ने काफी अच्छे से इस रोल को निभाया था। पिना तो इस शो की कलपना ही नहीं की जा सकती। यही वज़वा है कि सीजन टू में भी यही लीड रोल निभाते हुए नजर आने वाली हैं। साथ इस वीडियो के आंतर तक बने रहें। साथ ही गोपी वो के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। गोपी वो के किरदार से प्रसद अभिनेतरी देवलिना भटाचारे का जन 22 अगस्त 1985 को असम में हुआ था। इसलिए इनकी सारी पढ़ाई भी यहीं से कम्प्रीट हुई। अगर बात करें इनके आक्टिंग करियर की तो इन्होंने साल 2012 में स्वारे सबके सपने प्रीतों सीरियल से अपने करियर की शुरुआत की थी। बाद में साथ निभाना साथिया की गोपी वव के किरदार से एक घरिलू नाम बन गई थी। वहीं ये आखरी बार बिग बॉस 13 में नज़र आई थी। और अब जल्द ही साथ निभाना साथिया सीजन 2 में लीड रोल निभाती हुई नज़र आने वाली हैं। आपको बता दी कि ये अपने हर शो में काम करने का पाड़े 3 लाख रुपे चार्ज करती हैं। इसलिए आज ये टीवी की हाईस्ट पेड एक्रस बन गई हैं। और अपनी इसी कमाई से इन्होंने करीब 21 करोड रुपे की प्रापरटी बनाई हैं। जिन में 5 करोड का मुंबई के जुही इलाके में आलिशान फ्लैट है। इसके अलावा इनके होम टाउन असम में 16 करोड का एक आलिशान बंगला है। तो कुछ इस तरह से ये 21 करोड रुपे की प्रापरटी की मालकिन हैं। अब जब ये इतना कमाती हैं और करोड रुपे की मालकिन हैं तो इसी हिसाब से ये काफी आलिशान जिंदगी भी जीती हैं। अब आप इनकी ड्रेसेस को ही देख लीजिए। रियल लाइफ में ये साड़ी के साथ साथ काफी बोल्ड और ग्लेमररस ड्रेसेस पहनती हैं जिनमें गाउन, शाट ड्रेसेस सब ही शामल हैं। क्योंकि इनकी सभी ड्रेस डिजाइनर होती है इसलिए इनकी एक ड्रेस की कीमत तकरीबं 2 लाक रुपे होती है। इन ड्रेसचस पर ये लाइफ ओर फैंसव जूरी केरी करती हैं और इनके लुक को और भी अच्छा बना देती है। इसलिए इस तरह की जूरी का इनके पास एक अच्छा खासा कलेक्शन है जो काफी expensive है। ड्रेसिस और मैचिंग जूलरी के साथ साथ इनके पास ड्रेस से मैचिंग हिल्स का भी बड़ा कलेक्शन है जिसमें 50,000 वाले कैलविन क्लेन और बर्बरी जैसे ब्रांड के हिल्स शामल है अब अंत में बात करें इनके कार करेक्शन की तो इनके पास मरसेडीज, हुंडा सिटी और मारूती सुजू की जैसी कई गाड़ियां है नहीं बात करें इनकी नीजी लाइफ के बारे में तो फिलहाल ये सिंगल है लेकिन इनका नाम इनकी कोई स्टार विशाल सिंग के साथ भी जुड़ चुका है आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी जगत से जुड़ी ऐसी ही इंट्रॉस्टेंग ख़बरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले